नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है Apka Dost चैनल पर। हर कदम आपके साथ एक नई सोच के साथ। जैसे कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, अतिथि शिक्षक बहुत बड़ी खबर, अतिथि शिक्षकों का जेल भरो आंदोलन, आत्मदाह आंदोलन। सबको देख लिया, समझ लिया और अब फैसला कर लिया कि अब की बार आर या पार। तो आइए पूरी खबर क्या है इस वीडियो के माध्यम से जान लेते हैं। Let's go.
हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ नए नए अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें।
साथियों, मरना सबको एक दिन जरूर है, लेकिन मैं सोच रहा हूं कि मौत भी ऐसी हो जिससे दुनिया हिल जाए। मैं बात कर रहा हूं अतिथि शिक्षकों की, जो कि भाजपा कांग्रेस दोनों के द्वारा छले गए, शोषित किए गए। साथियों, अब बिना नौटंकी किए बिना नहीं मिलेगा, इसलिए मेरे दिमाग में एक नौटंकी आई है कि मध्य प्रदेश के सभी अतिथि शिक्षकों द्वारा जेल भरो आंदोलन किया जाए, वो भी सरकार को बिना सूचना के केवल एक दिन पहले सभी जिलों में मीडिया को जरूर दिया जाए कि मध्य प्रदेश के अतिथि शिक्षक अपनी मांग को लेकर कल से जेल भरो आंदोलन करेंगे। यदि बीस हज़ार भी अतिथि शिक्षक सड़क पर उतर जाएंगे तो सरकार क्या करेगी? अब सरकार से कोई समझौता नहीं, सिर्फ आदेश या जेल चाहिए। यदि सरकार हमें जेल में डालेगी तो सभी अतिथि शिक्षक सामूहिक आत्मदाह करेंगे। ये भी चेतावनी एक पहले मीडिया के माध्यम से दिया जाएगा सरकार को। साथियों, सभी अतिथि शिक्षकों के हाथ में केरोसिन, मिट्टी का तेल का भरा हुआ पाँच लीटर का डिब्बा जरूर होना चाहिए। साथियों, जब हम लोग सड़क पर उतरेंगे तो सरकार पुलिस को बुलाकर जेल में डालने को बोलेगी, तब ये मिट्टी का तेल हमको अपने शरीर में डाल लेना है, लेकिन आग किसी को भी नहीं लगना, इतना ध्यान रखें। आगे जो करना है, मैं और मेरे साथ कोई भी पांच दिलेर शेर दिल अतिथि शिक्षक चाहिए जो मेरे साथ रहेंगे। इस पूरे कार्यक्रम में आप लोगों को कुछ नहीं करना है, जितना बोला गया है केवल उतना। बस अपने किसी भी अतिथि शिक्षक भाई बहन को कोई क्षति ना हो, इतना सबको ध्यान में रखना है। जेल भरो आंदोलन की विशेषता, इस आंदोलन में कोई विशेष व्यक्ति, नेता, समाज सेवी या दलाल नहीं रहेगा, रहेगा तो सिर्फ अतिथि शिक्षक। मांग सिर्फ एक ही रहेगी कि जैसे दिल्ली में हुआ, हरियाणा में हुआ, हमें भी करो। कमलनाथ नीति तुम बनाओ, ये तुम्हारा काम है, हमारा नहीं है। हमें वो चाहिए जो दिल्ली हरियाणा सरकार ने वहाँ के अतिथि शिक्षकों को दिया है। तुम हमारे नहीं तो हम तुम्हारे नहीं। दोस्तों, मुझे बचपन से ही अपनी ज़िंदगी में कुछ खास करने की ललक थी और किया भी हूँ, लेकिन अब अतिथि शिक्षकों की लड़ाई में अपना बलिदान देकर लड़ूँगा और विजय दिलाऊँगा, क्योंकि मैं भी एक अतिथि शिक्षक हूँ। साथियों, इस आंदोलन में हम सबको जोश में नहीं खोना है, बल्कि होश में दिमाग से काम करना है। सांप भी मर जाए और लाठी भी न टूटे। अब सब अतिथि शिक्षक आपस में राय मशवरा कर लीजिए, एक राय बना लीजिए, एक मांग को फाइनल कर लीजिए और सब साथ मिलकर लड़ाई लड़िए। प्लानिंग में बना लूँगा, लेकिन इतना ध्यान रहे कि ना तो यहाँ कोई नेतागिरी, सीनियरिटी या पार्टी बंद बस बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उम्र में भले ही कोई अतिथि शिक्षक छोटा हो, लेकिन यदि बात काम की दिमाग की करेगा तो उसकी राय अवश्य ली जाएगी। सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण बात, सभी ज़िले के अतिथि शिक्षक प्रिंट मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में अपनी बयानबाजी करेंगे तो सिर्फ एक ही बात होनी चाहिए, हर ज़िले से आवाज़ सिर्फ एक ही आनी चाहिए कि हमें दिल्ली हरियाणा के अतिथि शिक्षकों जैसा बना दो और आदेश करो। ना कोई नेता अभिनेता, क्योंकि सबसे बड़ा नेता या अभिनेता शिक्षक होता है जो बच्चों को पढ़ाकर नेता अभिनेता बनाने के लिए काम करता है। हमसे भी बनता टकराना, छीनता और अपने हक के लिए मारना या मरना। साथियों, वैसे भी अब अतिथि शिक्षक एक जिंदा लाश है। आज मैं बहुत कुछ सोच डाला हूँ, इसलिए ये सब विचार बना लिया हूँ। यदि आप सबको मेरा प्लान ठीक लगे तो दो दिन के अंदर अपनी प्रतिक्रिया दें, साथ दें और भरोसा करें कि किसी को भी कोई क्षति नहीं होगी, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा सफल और निर्णायक आंदोलन होगा। तो साथियों, आपको ये खबर कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे सभी मध्य प्रदेश के अतिथि शिक्षक साथियों को ये महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके। और साथियों, मैं आपसे अपील करता हूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं, जिससे आपको इसी प्रकार की खबरें मिलती रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।